बाई railway में टिकट लेके जा रहे हो गलती से भी railway में online payment मत कर देना क्योंकि railway में साले online payment जो करते हैं वो इतना fraudy है आपका पैसा कभी जिंदगी में return नहीं करेंगे आप complaint करकर के पागल हो जाओगे railway के अंदर किसी भी complaint की कोई reply नहीं है आप कितना मर्जी complaint कर लेना मैं आपको एक example दिखाता हूँ कि ये मेरा cancellation ticket है इस ticket को गोर से देखिए ये एक betting का ticket है और इसको 23 तारिक अगस्त आठवे महिने में cancel किया गया था ये counter ticket था और ये online UPI payment के जरिए cancel किया गया था इसके बावजूत आज 15 तारिक हो गया है 15 तारिक नौवा महिना यानि 23 तारिक का ticket 23 दिन के बाद भी इसका कोई refund नहीं है रेलवे ये कहती है कि बैंक चाहिए बैंक में आपका पैसा डाल दिया गया है और बैंक में जाओ तो बैंक वाले ये बोलते है कि रेलवे ने आपका पैसा नहीं डाला है हला कि बैंक वाले बहुत clear हैं और बैंक वालों ने एक पासबूग के दौरा ये नए पासबूग इसू करवा कर मुझे अपनी तरह से पूरी clarification देती है कि आपका पैसा रेलवे ने बैंक में नहीं डाला है लेकिन रेलवे इस बात को मानने को त्यार नहीं है उसके बाद आते हैं रेल मदद पर रेल मदद में कई बार कंप्लेंट की जा चुकी है और कंप्लेंट के दोरा रेल मदद में आप जब भी कॉल करोगे तो आपको reference number देती है जाता है कि आपका ये complaint है ये reference number है ये देखिए ये शायर इसमें clear नहीं दिखाई थे बट ये reference number है रेलवे में कितनी बार complaint की गई है और ये कितनी बार reference number नीचे मिला है मुझे ये नीचे blue light में जो दिख़रा ये railway का reference number है और ये कितनी बार complaint की गई है इसके बावजूत रेलवे की तरफ से कभी कोई जवाब आस तक नहीं मिला है तो भाई रेलवे में जब भी टिकट लेने जाओ cash payment करो ये जो digital भारत और digital payment का जो system चल रहा है ये सबसे गंदा और सबसे गटिया है आप इसके चकर में कभी मत पढ़ना रेलवे में जबी भी आप टिकट लो सीधे सीधे UPI cash payment करो UPI scanner ये सब वेटिंग टिकट में गलती से भी मत करना वरना आपको लाइन में घंटों भी लगना पड़ सकता है जो कि मेरे साथ भी हुआ था टिकट लेने के दोरान मुझे कम से कम 20 से 25 मिनट वेट करना पड़ा था क्योंकि पेमेंट रख गया था और उसके बाद भी जब पेमेंट नहीं क्लियर नहीं हुआ तब भी दुबारा से मुझे स्कैन करवाए गया ठीक है तो ये बड़ी लंबी काली है फिलाल तो यह जंजड यह है बहुत किलियर यह बात है कि बाई online payment मत करना cash payment दो और digital बारत जाए भाड़ में ठीक है अपना payment दो cash payment दो, cash payment दो यह digital feasible के सक्कर में मत पड़ो